क्या नाम अपका मेरा नाम अबदोलगनी अबदोलगनी गनी कहन से हैं आप मैं करनानक से करनाटकस चाल आप है ची आपका बच्चा यहां क्या करता है मतलब आपका बेटा यहां पर वो फर्मेसिस्त है, तो उनका open work permit लगाया गया है, जिसमें आपको pending letter मिल गया है, उनका जी मिल गया है, टीक है, आपने कभी दिया था, मैंने 15 दिन पहले दिया था, 15 दिन पहले मतलब यह रमजान में ही आपने दिया है, रमजान में ही उनका काम शुरू कराया गया तो आपको मैं सर बता दू कि जैसे कि आपके लड़के का open work permit है यह माल दिप्स के लिए ठीक है इसमें agency job provide नहीं करती है इसमें agency job provide नहीं करती है इसमें आपको खुछ से भी job ढूनना होता है और agency भी आपको support करती है कि यहां यहां पर interview है यहां पर आप जाओगे तो job वगहरा मिल सकती है ठीक है बिलकर और agency भी आपको वहां पर job दिलाती है ठीक है agency भी आपको वहां पर job दिलाती है जी है और salary expedition आपके लड़के की क्या है almost 1000 dollar जै उसकी salary expectation मतलब इंडियन करंसी में अगर हम लोग बात करें तो वो सेलरी साट से सत्पर अजार के असपस होगे जी वो सेलरी आपके सन ने एक्सपेडेशन किया है कि मुझे इतना सेलरी मिलना चाहिए अगर मैं बाहर जा रहा हूं तो जो ता? मैं बूलवस आपे पूछना चाहूंगा कि आपके जो सन है आपके जो बेटे हैं उनकी यहां पर जो बी नवकरी कर रहे हैं वो नवकरी में की सेलरी कितनी हैए,वो दू नौकरी कर रहा है है यहां पर लेक्टेर भी है और और напीकिर सेल कलकाम करते हैं बड़िय। माशालला यह अच्छी बात है कि 30-40 जार यहां पर मतलब काफी मैनत कर रहे हैं कि एक साइट दूसरा भी जौब वो देख रहे हैं और एक साइट फिर उसके बाद वो काम को टाइम दे कर फिर दूसरे भी काम को वो समय दे रहे हैं तो यह करना तो बहुत हर किसी के लिए मुश्किल होता है पर वो कर ले रहे हैं यह उपर वाले का शुकरी अदा करेगी वो दोनों तरफ से हैंडल काम कर रहे हैं जी बिलकुल अल्ला की महरवानी बिलकुल अभी जब यह माल्दिप्स जब ओपन विजे पर जाएंगे तो इन पर भी आपको एक टाइप का समझ लिजिए रजिस्ट्रेशन यह वगेरा जो भी रहता है वो पैंडिंग रहता है यह और आपको जो भी है मतलब जॉब्स वगेरा जो भी लेकर और जब वहां पर जॉब अगर जब आपके सन को दिलाया जाएगा जब आपके सन को जॉब प्रोवाइट कर दिया जाएगा तो मैं आपको बता दू कि जब उनको जॉब प्रोवाइट होने के बाद अगर उन्होंने एक कंपनी में 10 दिन किया 5 दिन किया 10 दिन किया उनकी सेलरी उनको अंदस पोड क्लियर हो जाएगी अच्छा ठीक है जै इसमें कोई भी बॉन्डि नहीं रहेगी कि नहीं आप यहां पर रुके एक तरीके का दो साल का जो contact period होता है जैसा work permit होता है वैसा आपको रुकना नहीं है जी अच्छा आपने 10 दिन अगर उनके pharmacy या chemistry या swap और पर या उनके go down में अगर आपने किया तो आपके अगर 10 दिन आप करके छोड़ दिये तो आपको 10 दिन की आपको payment वो देखे clear कर देखे और उसके बाद अगर वो जैसे की एक जॉब दो जॉब तीन जॉब पांच जॉब अगर कहीं पर एक जॉब पे उनको आकर satisfy हो जाते कि यहाँ पर यह मेरे लायक जॉब है तो वह वहां पर आराम से जब तक का freelancing दो साल का work permit है open work permit तब तक वह वहां पर रह सकते हैं और वह कभी भी कभी भी मतलब open work permit का जो भी वैलिडिटी टाइमिंग है वह टाइमिंग के बीच में कभी वह इंडिया आ सकते हैं और इंडिया से जा भी सकते हैं इसमें कोई भी ऐसा रोग तोक नहीं रहेगा कि company की तरफ से रोग तोक है कि नहीं मत जाओ इस तरीके का रोग तोक नहीं र आजाद वीजे पर आप कभी भी आओ कभी भी जाओ कोई भी रोग तोक नहीं है ठीक है और आपसे आपने मुझे कहां पर देखा कैसे आपको यह हुआ कि मुझे इनके पास जाना चाहिए और काम कराना चाहिए ऐसा क्या सोचा आपने मैंने मन बनाया और आपके office आ गया ब बिलकुन, और फिर यहां मुझे जो बातचीत करने के बाद, बिलकुन, मुझे सटिस्फेक्शन हुआ, बिलकुन, और वो सटिस्फेक्शन के हिसाब से मैंने आप से जो है काम के लिए रिक्वेस्ट किया और आप में उसके एकसप कर लिया, बिलकुन, और अभी प्रोसेस में बिलकुन, और आपने कहा था बीच में की राजियो भाई, अबदुला भाई, थोड़ा आपने पुराईयां भी देखी थी, मैंने यूटूब पे काफी आपके बारे में देखा, बिलकुन, अगर जब आओफिस में आया, तो मुझे पूरा वो फेक लगा, बिलकुन, और वो आदमी कोई अगर घलत करता है, बिलकुन, वो आफिस बं कर देगा, सही है, मिलेगा नहीं, सही है, तो यह सुब चीजने यहां आके देखने के बाद मुझे पत्ता चला कि दुनिया में जो है, लोग किसी से अगर खुश नहीं है, बिलकुन, तो किसी की बुराई तो न जाबरी नहीं कर सकते हैं, तो यह सोचेंगे कि उसको किसी तरीके से बदनाम करके उसको नामी उसका खराब कर दिया है, इस तरीके से, आज आप यहां पर आए हैं, आज की तारीक 15 अपरेल है, जी, दोजार चौबीस, अभी आपने आए, तो अभी आपने देखा कि मेरे आ